एक तरफ जहां पर्यावरण को बचाने के लिए सरकार करोड़ों रुपए खर्च कर पौधारोपण कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर वन माफियाओं के द्वारा हरे भरे पेड़ों की धड़ल्ले से कटाई की जा रही है। ताजा मामला SHUJALPUR से आया है, जहां लकड़ी का अवैध परिवहन कर इंदौर ले जा रहे ट्रक को पकड़ा गया है।
वन विभाग उप मंडलाधिकारी पराग सेनानी ने बताया कि मुखबिर से सूचना मिली थी कि काला पीपल क्षेत्र के बामुलिया गांव से एक ट्रक आम की लकड़ी भरकर ले जाई जा रही है। सूचना पर वन विभाग की टीम ने डाबला धीर मार्ग पर ट्रक को रोका। ट्रक में सवार ड्राइवर से जब नकली परिवहन की अनुमति मांगी तो वह नहीं दे पाया। इसके बाद वन विभाग द्वारा अफ्ताब निवासी खेजड़िया तहसील बेसरिया तथा चालक विष्णु मेवाड़ा निवासी ग्राम देवली जिला सीहोर के खिलाफ बगैर अनुज्ञा पत्र के अवैध रूप से लकड़ियां परिवहन करने के आरोप में वन्य संरक्षण अधिनियम की विभिन्न धाराओं में कार्रवाई करते हुए वाहन को अपनी जब्ती में लिया है। पकड़े गए वाहन की कीमत करीब चार लाख तथा ट्रक में भरी लकड़ी की कीमत साठ हजार रुपए के करीब है।